Next topic is length contraction और लॉरेंज फिट्ज़जेराल्ड कॉन्ट्रैक्शन। अब इस टॉपिक में हमें ये समझना है कि जो लेंथ है वो भी जो है आपकी एब्सोल्यूट नहीं होती, रिलेटिव होती है। यानी कि जो लंबाई है किसी वस्तु की वह वेग बढ़ने के साथ में जो है उसकी जो लंबाई है वो भी परिवर्तित आपको होती हुई मिलती है। तो अगर वेलोसिटी ज़्यादा होगी तो लेंथ उतनी ही आपको कम होती हुई मिलेगी। ये है लेंथ कॉन्ट्रैक्शन। तो इसको पढ़ने के लिए फिर से हम एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस लेते हैं एस जो कि रेस्ट में है, और एक दूसरा frame of reference S prime लेते हैं जो कि फ्रेम एस के रिस्पेक्ट में जो एक्स डायरेक्शन में मूव कर रहा है विद वेलोसिटी we. अब एक वस्तु लेते हैं जिसकी लंबाई है एल नॉट, इनिशियल लेंथ। मान लीजिए जैसे कि एस प्राइम और एस दोनों ही इनिशियली क्या है, संपाती है, यानी कोइंसाइड कर रहे हैं, यानी ओ और ओ प्राइम जो है वो दोनों कोइंसाइड कर रहे हैं, संपाती है। तो उस केस में दोनों ही फ्रेम ऑफ रेफरेंस में जो लंबाई वस्तु की जो दिखेगी, जो ओरिजिनल लंबाई है वो है एल नॉट, वो दोनों फ्रेम में सेम रहेगी। अब क्योंकि आपका frame S naught S prime जो है वो एक्स डायरेक्शन में वी वेलोसिटी से मूव कर रहा है और वेलोसिटी जो वी है वो लाइट की वेलोसिटी सी के समकक्ष है, तो क्या उस अवस्था में आपको फ्रेम एस के अंदर बैठकर लंबाई एल नॉट को देखने पर क्या वो एल नॉट के बराबर मिलेगी? तो आंसर है एल नॉट के बराबर नहीं मिलेगी। तो वो किस प्रकार चेंज होती है तो वो हम देखते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, मान लीजिए जो आपकी ओरिजिनल लंबाई है वो है एल नॉट, जिसको कि हमने लिखा है X two prime minus X one prime, ठीक है। अब ये जो लंबाई है आपकी अगर एस फ्रेम में मेजर की जाए तो उसको हम क्या लिखेंगे, L equal to X two minus X one. बस अब हमें करना क्या है यहाँ पर, जो लेंथ के जो ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन है हमारे पास, उनकी लॉरेंज ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन को वहाँ पुट करेंगे और उसके कंपैरिजन में एल वापस हम निकाल के देखेंगे। तो एक्स वन प्राइम का जो फॉर्मूला है वो है X, X one prime equal to gamma X one minus V T. इसी प्रकार से एक्स टू प्राइम हो जाएगा gamma X two minus V T, ठीक है, where gamma is one upon under root में one minus V square upon C square. अब आप क्या करें, जो आपका समीकरण नंबर चार है, कौन सा समीकरण चार, यहाँ थोड़ा कट गया है, तो आपको करना क्या है कि जो एक्स टू और एक्स टू प्राइम और एक्स वन प्राइम जो है इसको जब आप माइनस करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा एल नॉट, यानी ये जो इक्वेशन आपको यहाँ दिख रही है ये जो इक्वेशन है आपकी, ये है L naught equal to X two prime minus X one prime. यहाँ पर एक्स टू प्राइम और एक्स वन प्राइम की वैल्यू पुट करेंगे कौन सी इक्वेशन से, जो हमने अभी नीचे ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन के रूप में लिखी है, और इन इक्वेशन के अंदर जब इनकी वैल्यू पुट करेंगे तो वैल्यू पुट करने पर आपको क्या मिलेगा, X two prime minus X one prime equal to क्या हो जाएगा आपका gamma X two minus X one. अब यहाँ पर देखो वी टी तो गामा वी टी दोनों में से कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या, gamma X two minus X one. अब X two minus X one जो है, ठीक है, एक तो है आपका लेफ्ट साइड में X two prime minus X one prime equal to right side में है आपका gamma into X two minus X one. तो X two prime minus X one prime की जगह तो हम लिख लेंगे आपका एल नॉट. तो ये जो चीज़ है इसके जगह तो मैंने लिख दिया एल नॉट, और गामा के ब्रैकेट में जो चीज़ है ये हो जाएगी आपकी एल, और गामा की वैल्यू यहाँ पर पुट कर दी हमने वन अपॉन में one minus V square upon C square, वो भी स्क्वायर रूट में। तो आपको रिलेशन जो मिला वो क्या मिला, L equal to L naught into one minus V square upon C square under root में। अब इस रिलेशन को देखो, ये जो गामा वैल्यू है, गामा, गामा जो फैक्टर है वो हमेशा क्या है, एक से कम होगा अगर वी की वैल्यू लेस देन है सी से, तो उस केस में एल भी जो होगा वो क्या होगा, एल नॉट से कम होगा। इसका ये मतलब हुआ कि जो ओरिजिनल लंबाई है आपकी, ओरिजिनल लंबाई, वो ओरिजिनल लंबाई <clears throat> घट जाएगी जब आप किसी, अ, हाई वेलोसिटी से आपका फ्रेम मूव कर रहा है, और वो हाई वेलोसिटी भी लगभग लाइट की वेलोसिटी के समकक्ष होनी चाहिए। इसको लेंथ कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं। तो ये आपका लेंथ कॉन्ट्रैक्शन का टॉपिक हो गया। इसके अलावा जो दूसरा टॉपिक है आपका वो है टाइम डायलेशन, वो हम अगली क्लास में पढ़ेंगे। फिलहाल अभी हम इस टॉपिक को यहीं ख़त्म करते हैं, और इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं।